हेलो फ्रेंड्स, आपके YouTube channel maths wizard में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, आपको जैसे कि पता है कि आपका बीपीएससी का जो एग्ज़ाम टायर 1.0 ऑलरेडी ओवर हो चुका है, टायर ट्री 2.0 भी ऑलरेडी आपका ओवर हो चुका है और आपको फाइनली जो है ये अपकमिंग मार्च में आपको जो है वो 3.0 का भी एग्ज़ाम आपको जो है वो देखने को मिलेगा। आपको ऐसा मतलब इन्फॉर्मेशन पता चल ही गया होगा। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि टायर 3.0 मतलब BPSC TRE 3.0 को आप किस टाइप से टारगेट कर सकते हैं, कैसे क्या कर सकते हैं, क्या आपको करना चाहिए, तो उसी के विषय में थोड़ा सा हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को जो है शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी कन्फ्यूजन न रहे। तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपके YouTube channel maths wizard में आपका स्वागत है। तो मैंने पॉइंट नोट डाउन किया है, उसी के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, आपके पास टाइम बहुत कम है, तो इस टाइम में आप कैसे क्या क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, क्या आपको आइडिया लेना चाहिए और कैसे आप एग्ज़ाम को टारगेट करना चाहिए ताकि आप एग्ज़ाम में अपना एक सीट जो है वो क्या कर सके, निकाल सके। ठीक है, तो चलिए हम लोग बात करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या हम लोगों को करना चाहिए। मैंने यहाँ पर पॉइंट नोट डाउन किया है, तो चलिए उसके बारे में धीरे धीरे बात करते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग बात करने वाले फ्रेंड्स वो है आपका बीपीएससी आपका जो एग्ज़ाम हुआ था ट्री 3.0 मतलब होने वाला है, उसी के बारे में कि आपको क्या करना चाहिए उसके बारे में हम लोग जो है वो क्या करेंगे, बात करेंगे। पहला चीज़ मैंने लिखा है कि BPSC TRE 1.0 2.0 question paper. देखिए फ्रेंड्स, आप किसी भी एग्जाम को पार्टिकुलर टारगेट करते हैं तो उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का जो है एक इम्पॉर्टेंट रोल रहता है। तो एक्चुअली पहले जब ये ट्री 1.0 हुआ था तो उसमें किसी को आइडिया नहीं था कि क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाएगा, कैसे पूछा जाएगा। ट्री 2.0 हुआ तो उसमें पता चलने लगा कि क्वेश्चन जो है वो कहाँ से पूछा जा रहा है, कैसे पूछा जा रहा है, क्या तैयारी करना है, कैसे क्या तैयारी करना है। तो आप जब 3.0 को टारगेट कर रहे हैं तो आपके पास अभी रिसेंट का जो रिसेंट ईयर का जो है 1.0 2.0 जो भी आपका एग्जाम हुआ है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को लीजिए और उसको एनालिसिस करिए। आप किसी भी पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप 1 टू 5 की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप 6 टू 8 की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, आप उसके क्वेश्चन पेपर को देखिए और उसको एनालिसिस करिए और एनालिसिस करके देखिए कि कहाँ से कौन से टॉपिक में पार्टिकुलर आपका क्वेश्चन पेपर उठा है, वहाँ से आपको पता चल पाएगा।
Analysis the question paper carefully, आपको अच्छे से देखना है। आप जिस पार्टिकुलर सब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं, जब आप उस क्वेश्चन पेपर को बहुत ही डीपली एनालिसिस करिएगा, डीपली उसको देखिएगा, तो आपको पता चलेगा कि कहाँ से कौन क्वेश्चन पेपर कहाँ से पूछा जा रहा है, आपको क्या करने की ज़रूरत है, आपको कहाँ से ट्राई करना चाहिए, ये ये कैसे करना चाहिए। तो ये सब आपको जो है उसको एनालिसिस करने से पता चलेगा। और आप पार्टिकुलरली किसी भी सब्जेक्ट को आप देखें तो आप पार्टिकुलरली आपने मास्टर्स किया है, आपने जो है वो ग्रेजुएशन किया, तो आपको एक उस पार्टिकुलर सब्जेक्ट का आपको नॉलेज होता है कि कौन से टॉपिक कहाँ से पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूँ सिक्स टू एट की, तो मैंने भी क्वेश्चन का एनालिसिस किया, मैं भी इस एग्ज़ाम में अपीयर करूँगा। तो मैंने देखा था कि सिक्स टू एट में जो है मैक्सिमम क्वेश्चन जो थे वो six seven eight six two लेकर के टेंथ तक थे, कुछ कुछ क्वेश्चन टेंथ लेवल तक थे। मैथ्स का अगर बात किया जाए तो मैथ्स में भी कुछ कुछ क्वेश्चन जो आपका जनरल मैथ पूछा जाता वो थे। मैथ्स नाइन टेंथ का बात किया जाए तो मैंने देखा कि बहुत सारे टॉपिक जो थे वो नाइन टेंथ से रिलेटेड थे, कुछ कुछ टॉपिक जो है वो हल्का फुल्का एक दो टॉपिक जो थे आपके इलेवन ट्वेल्थ से भी रिलेटेड थे, ठीक है। उसके बाद मैंने इलेवन ट्वेल्थ का देखा तो इलेवन ट्वेल्थ में मैंने जब देखा पीजीटी जिसको बोलते हैं, उसमें मैंने देखा कि कुछ कुछ टॉपिक जो थे वो आपका आ, ये इससे रिलेटेड थे, इलेवन ट्वेल्थ से पूरे पार्टिकुलर टॉपिक रिलेटेड थे मैथमेटिक्स से। तो ये चीज़ मैं मैं कनेक्ट कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का, उसी टाइप से आप जिस पार्टिकुलर सब्जेक्ट में आप बिलोंग करते हैं तो क्वेश्चन पेपर को एनालिसिस करिए, आपको सिलेबस क्वेश्चन पैटर्न आपको वहीं से पता चल जाएगा, ठीक है। Find out the syllabus your exam, question paper को एनालिसिस करना है। जब भी आप एनालिसिस करिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि क्वेश्चन पेपर में आपको कैसा क्या क्या सिलेबस है, कहाँ से आपको सिलेबस तैयार करना है, वहीं से आपको एक एग्जैक्ट आइडिया आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ इन लोग जब ये एग्ज़ाम मतलब ये मतलब अनाउंस करते हैं तो उसमें आपको देते हैं कि वन टू फाइव के लिए, सिक्स टू एट के लिए और आपका नाइन टेंथ के लिए और पीजीटी के लिए किस टाइप का सिलेबस होगा। तो वो जो है वो क्या करते हैं, वो आपको बताते हैं कि किस चीज़ का क्या सिलेबस होगा, तो उससे भी आपको मिल जाएगा। और सब सबसे अच्छा अभी आप देखना चाहते हैं तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो है भी आपके पास सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है और सबसे अच्छा तरीका है, ठीक है। See the exam pattern carefully, वही मैंने एक ही चीज़ों को थोड़ा सा सीक्वेंस वाइज लिखा है ताकि आपको चीज़ों को प्रॉपर वे में जो आपको बोलना चाह रहा हूँ, मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूँ, जो मैं एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ, वो चीज़ आपको प्रॉपर वे में समझ में आ जाए। तो आपको जो है वो एग्ज़ाम पैटर्न को अच्छे से देखना है कि <coughs> एग्ज़ाम पैटर्न कैसा है, क्वेश्चन आपका कैसा आया है, आपका क्वेश्चन कैसा आएगा, डिफ़िकल्टी लेवल कहाँ पर है, कैसे क्या आ सकता है, तो उसको आपको थोड़ा अच्छे से क्या करना है, एनालिसिस करना है। आप जब थोड़ा सा एनालिसिस करिएगा तो आपको जो है वो धीरे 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 सभी चीज़ें जो है वो आपको समझ में आने लगेगी और फिर आपको पता चल जाएगा कि आपको करना कहाँ है और क्या करना है। आपको जल्दी से जल्दी ये काम करना होगा क्योंकि ऑलरेडी मार्च में एग्जाम जो है प्रस्तावित है और ऐसा लग रहा है इलेक्शन के कारण से आपको जो है मार्च में एग्जाम देखने को मतलब पक्का मिल ही जाएगा, ठीक है।
For preparation of subject specific part K V S N V S. देखिए अगर आप जैसे आप टीजीटी को टारगेट कर रहे हैं, <coughs> ठीक है, फिर आप पीजीटी को टारगेट कर रहे हैं क्लास नाइन टेंथ और क्लास ये इलेवन ट्वेल्थ को, तो आप उसमें देखिएगा तो आपको जो भी एग्ज़ाम होता है, जैसे आप बीपीएससी का ही नहीं लीजिए और भी आप एनवीएस लीजिए, केवीएस लीजिए, ये सब एग्ज़ाम को लीजिए, तो उसके ये सब भी अगर आप इस इस टाइप के भी को, इसके भी क्वेश्चन पे को सॉल्व करते हैं एनवीएस के, केवीएस के, डी ट्रिपल एस बी के, तो जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आए हुए होते हैं वो काफ़ी मतलब अच्छे क्वेश्चन होते हैं और वो थिंक उन, उन पर आपको सोचना भी अच्छा खासा पड़ता है। तो अगर आपका सिलेबस बेसिक सिलेबस तैयार है तो इन सब जो भी एग्ज़ाम आपका होता है N V S, K V S, D triple S B, इनके भी अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को आप जो है वो मतलब अपने प्रिपरेशन के ड्यूरेशन में अगर आप उसको सॉल्व करते हैं तो कुछ क्वेश्चन आपको यहाँ से भी देखने को मिल जाएंगे और आपको अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी और आप इजीली वे में क्या कर लीजिएगा, एग्जाम को निकाल सकते हैं। तो इस टाइप से आप इसको यहाँ से देखिए और उसको ठीक ठाक करने की कोशिश करिए, निश्चिंत ही आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। GK GS part is important for Bihar. मैं ऐसे ही डिस्कस कर रहा था तो मेरे एक फ्रेंड ने बताया कि आप भैया आप किसी भी एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करिए, आप किसी भी टीचिंग एग्ज़ाम का भी अगर आप देख रहे हैं तो वहाँ पर आपका वहाँ पर क्या होता है, जीके जीएस का एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अगर आप ठीक है, आप टीजीटी का भी टारगेट कर रहे हैं, आप पीजीटी भी टारगेट कर रहे हैं और आप सब्जेक्ट स्पेसिफिक पे बहुत अच्छे हैं, तो सीधी सी बात आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक बहुत अच्छा जाएगा। लेकिन फिर भी एग्ज़ाम है तो ज़रूरी नहीं है कि प्रीवियस ईयर में जैसा पूछा गया वैसे ही हूबहू आपने तैयार किया और वैसे ही जैसे आप 90 क्वेश्चन 100 क्वेश्चन जो भी आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक में आ रहे हैं उसी टाइप क्वेश्चन आप 100 का 100% सब्जेक्ट स्पेसिफिक में आप क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर ले। ऐसा हो भी सकता है, ऐसा नहीं भी हो सकता है, वो आपके तैयारी के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अगर बिहार एग्जाम के लिए तो वहाँ पर कुछ ना कुछ 20-30 मार्क्स का जो है हर एक, चाहे आप पीआरटी की बात करें, चाहे आप सिक्स टू एट की बात करें या टीजीटी क्लास नाइन टू टेंथ की बात करें या फिर इलेवन ट्वेल्थ की बात करें, वहाँ पर आपका एक जीके जीएस का पार्ट जो है वहाँ पर होता है जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आप जैसे यहाँ पर कुछ कुछ स्पेसिफिक टॉपिक को जो है वो तैयार कर सकते हैं। तो 30-40 जो भी मार्क्स का आपका इसमें पेपर डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट में जैसे भी पूछा जाता है, तो एटलीस्ट वहाँ मान लीजिए 30 मार्क्स का है तो आप वहाँ से करीब करीब 15 टू 20 मार्क्स उठा लीजिए जीके जीएस में, ठीक है। अगर आपका 40 मार्क्स है तो एटलीस्ट आप 20 नंबर उठा लिए, अगर आपका 20 मार्क्स का है तो एटलीस्ट 10-12 मार्क्स उठा लिए। तो इस टाइप से जब आप इसको प्रिपेयर करते हैं, इस टाइप से आप जब इसको प्लान करते हैं तो आप अगर हल्का फुल्का आपका ऊपर नीचे आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक पार्ट अगर मतलब आपकी तैयारी अच्छी थी तो चला गया, अगर आपकी तैयारी थोड़ी अप डाउन थी या फिर क्वेश्चन जैसे आपने तैयार किया था वैसे नहीं आया था, तो इस केस में जो है अगर आप जीके जीएस को थोड़ा सा प्रिपरेशन कर लेते हैं तो इस केस में आपको ये काफ़ी क्या करेगा, हेल्प करेगा। तो इसको थोड़ा सा नेगलेक्ट ना करें, थोड़ा सा रूटीन में अपने इन्वॉल्व कर दे, एक घंटा डेढ़ एक घंटा डेढ़ घंटा रोज रोज इसको पढ़े तो ये आपके लिए काफ़ी क्या होगा, हेल्पफुल होगा।
फिर आपका GK GS topic, GK GS topic को आपको यूपीएससी का तैयारी नहीं करना है, आपको पीसीएस का तैयारी नहीं करना है। आप थोड़ा सा सोचिएगा तो आपको पता चल जाएगा। और ऐसे भी उसमें भी ऑलरेडी मेंशन होता है कि आपको कौन-कौन से जीके जीएस के टॉपिक आपसे पूछे जाएंगे। जैसे मैं आपको एग्जांपल ले लूँ, इंडिया फ्रीडम मूवमेंट हो गया, इंडिया फ्रीडम से आपसे पूछ दिया जाएगा, प्राइस से आपका पूछ दिया जाएगा, गेम से पूछ दिया जाएगा। तो इस टाइप से कुछ स्पेसिफिक आपका कुछ कॉन्स्टिट्यूशन से पूछ जाएगा। तो इस टाइप से कुछ कुछ स्पेसिफिक टॉपिक को प्लान करके अगर आप ऐसे तैयारी करते हैं तो यकीन मानिए 30-40 मार्क्स में से आप 20-25 या फिर 10 मार्क्स, 20 मार्क्स, ऐसा तो नहीं है कि हर एक एग्जाम को मैं देख, देख पा रहा हूँ पैटर्न में कि 20 से 30 जो है आपका वहाँ पर जीके जीएस का पोर्शन था। तो आप थोड़ा सा भी तैयारी करके जाते हैं तो थर्टी आउट, थर्टी आउट ऑफ में तो एटलीस्ट 50-20 आप जो है अच्छे से क्या कर लीजिएगा, स्कोर कर लीजिएगा। और अगर आपका सब्जेक्ट जो है थोड़ा सा ऊपर नीचे जाता है तो इस केस में भी आप जो है बहुत ही ईजिली वे में जो है वो उसको क्या कर लीजिएगा, हैंडल कर लीजिएगा, उसको ईजिली वे में जो है वो क्या कर लीजिएगा, आपका सब कुछ हो जाएगा। ठीक है, तो इस टाइप से आप इसको प्लान कर सकते हो। थोड़ा सा इस पर भी ध्यान दें तो आप मतलब सिलेक्शन पक्का हो ही जाएगा अच्छा खासा, और इस बार आपको जो है अच्छी खासी कंपटीशन देखने को भी मिलेगी। ठीक है, एनसीईआरटी बुक्स आर हेल्पफुल. अगर आप देखें क्वेश्चन पैटर्न को देखें, क्वेश्चन को देखें और अच्छे से एनालिसिस करें तो आपको देखिएगा मैक्सिमम क्वेश्चन जो है आपको एनसीईआरटी से देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर मेरे को नहीं लगता है कि इस कम टाइम में आपको किसी के कोर्स लेने का ज़रूरत है, परचेज करने का ज़रूरत है। आप प्रीवियस ईयर ईयर्स को थोड़ा सा एनालिसिस करिए और एनसीईआरटी के क्वेश्चन, एनसीईआरटी के बुक्स को थोड़ा हेल्प लीजिए। यकीन मानिए आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, काफ़ी आपको जो है वो क्या कर देगा, हेल्प कर देगा। तो ये बुक जो है वो एनसीईआरटी की बुक जो है वो काफ़ी आपको क्या करेगी, हेल्प कर जाएगी। तो यहाँ से आप इसको हेल्प ले सकते हैं। सबसे पहले खुद पर विश्वास करना चाहिए। फिर भी अगर आपको लगता है कि किसी के कोर्स की ज़रूरत है तो आप बेहिचक ले सकते हैं, लेकिन ये जो एनसीईआरटी बुक जो है वो आपका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके एग्ज़ाम को क्रैक करने में, क्योंकि जो मैं भी मैंने मैक्सिमम देखा था तो क्वेश्चन जो थे वो कहीं ना कहीं जो है वो आपके एनसीईआरटी से आ रहे थे, ऊपर नीचे थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा था, बट एनसीईआरटी से क्वेश्चन जो है वो आपके बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिल रहे थे। ठीक है, तो बहुत काफ़ी आपको हेल्पफुल मिलेगा। एससीईआरटी बुक भी जो है आपका स्टेट लेवल की जो बुक्स होती है वो भी आपके लिए हेल्पफुल होगा, वहाँ से भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो वहाँ भी आप रिव्यू कर सकते हैं, देख सकते हैं, वहाँ से भी आपको बहुत अच्छे से क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये सब बुक आपको एससीईआरटी और एनसीईआरटी दोनों बुक आपको काफ़ी हेल्पफुल करेगा। Time is less, make your plan and go through it. देखिए टाइम बहुत कम है, आपको ऑलरेडी फरवरी, आज आपका मार्च सॉरी जनवरी का लास्ट डेट है, कल से आपका फरवरी स्टार्ट हो जाएगा और ऐसा उम्मीद करना है कि 15-20 फरवरी तक, मिड फरवरी तक, सॉरी मिड मार्च तक आपका जो है पेपर हो जाएगा। तो एटलीस्ट मान लीजिए वन से अप्रोक्स आपके पास वन मंथ का टाइम है, तो आप एक महीना अगर आपने तैयारी किया हुआ है पहले से, तो एक महीना अगर आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो निश्चिंत से आपको जो है वो काफ़ी क्या होगा, हेल्प मिलेगा।
और इस एग्ज़ाम में आप बहुत अच्छे से प्लान करके अच्छे से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको काफ़ी हेल्प करेगा, ठीक है। फिर mock test is also important. Friends, मैं एक बात बताऊं, मैं भी एक दो एग्ज़ाम में अपीयर किया हूं, अभी तक मेरे को भी सफलता नहीं मिल पाया। मेरा मैथमेटिक्स बैकग्राउंड है तो मेरे को सॉल्व करने में काफ़ी कुछ मतलब टाइम एक्यूरेसी करना पड़ता है, तो कहीं ना कहीं मेरी तैयारी अच्छी होती है, लेकिन कहीं कहीं मैं क्या होता है एक्यूरेसी के कारण से मैं एग्ज़ाम में मेरा सिलेक्शन होते होते रह जाता है। तो टाइम मैनेजमेंट का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका किसी भी एग्ज़ाम में। तो आप जो है वो तैयारी के साथ साथ आप मॉक टेस्ट को भी ज़रूर दीजिएगा फ्रेंड्स। ये आपको टाइम मैनेजमेंट, मैं भी इस बार उसको अपने रूटीन में इन्वॉल्व करूंगा और मैं दे भी रहा हूँ कि टाइम के रेस्पेक्ट में मैं उसको क्या कर लूँ, सॉल्व कर लूँ। तो मैं भी इसको क्या करूँगा, इंक्लूड करूँगा और मॉक टेस्ट भी दूंगा, ताकि नेक्स्ट एग्ज़ाम में जो भी मैं अपीयर करूँ तो वहाँ पर जो है वो मैं दिए हुए टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करूँ और फिर अपना एक सिलेक्शन मतलब सिक्योर कर सकूँ। तो मॉक टेस्ट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वो आपको बताता है कि कितना आपको टाइम मैनेजमेंट करना है, क्या करना है, ठीक है, कैसे आपको मैनेज करना है, ये सब सब चीज़ आपको उसमें बताता है। तो मॉक टेस्ट किसी का भी हो, किसी भी प्लेटफॉर्म का हो, किसी कोई भी यूट्यूब चैनल प्रोवाइड करवा रहे हो तो एटलीस्ट उसको दीजिए, वहाँ से आपको आइडिया पता चलेगा कि आपको कहाँ से कैसे किसी चीज़ को कैसे मेंटेन करना है और आपको टाइम एक्यूरेसी में हेल्प करेगा। क्योंकि एग्ज़ाम कुछ नहीं है, आपका दो घंटा का खेल है, तीन घंटा जो भी आपका एग्ज़ाम होता है, आप वहाँ पर अच्छे से अपीयर करते हैं, आप सब कुछ अच्छे से करते हैं तो सीधी सी बात आप एग्ज़ाम बहुत अच्छे से दे लेते, मतलब आपका एग्ज़ाम अच्छा चला जाता है। और टाइम मैनेजमेंट थोड़ा सा भी गड़बड़ाया तो इस केस में आपका जो है वो काफ़ी एग्ज़ाम गड़बड़ चला जाता है। तो इसको जो है वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के रूप में ले ताकि आपका एग्ज़ाम अच्छे से जाए और आप फाइनली सिलेक्शन तक पहुंच सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। ये ऐसा नहीं कि मैं बहुत सारे एग्ज़ाम को क्लियर करके बैठा हूँ, बस जो भी प्रिपरेशन करता हूँ मेरे को लगता है कि इस चैनल के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से कुछ हेल्प हो तो मैं ऐसे ही छोटा छोटा वीडियो लाता हूँ ताकि आपको कुछ, मैंने कुछ ऐसा बताया नहीं जो कि काफ़ी कुछ बताया, बस वही स्ट्रक्चर में मैं आपको बताने का कोशिश किया, ठीक है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल से आपको कुछ भी हेल्प मिला चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको व्हाट्सअप और आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है तो उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ से आपको निश्चिंत ही क्या करेगा, वहाँ काफ़ी मतलब हेल्पफुल होगा आपके लिए। वहाँ पर हर एक दिन जो भी अपडेट्स होता है मैं क्या कर देता हूँ उसको शेयर करता हूँ, ठीक है। चलिए यही छोटा सा इन्फॉर्मेशन था आपके साथ शेयर करना था। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you, thank you for watching my video. Thank you friends.